आज के इस हालात में, जिस हालात में हमने कॉंग्रेस को जॉइन करने का काम किया चुकर राहुल जी की यात्रा के बाद, पूरे देश में एक महल बना और मैंने दूसरी पार्टी में रहते वे भी इस बात को कहा था कि राहुल जी परिवर्तन के वाग हैं और देश की राजनीत के अंदर परिवर्तन लाने का काम करेंगे और वो असर उसका हिमाचल के और करनाटक के चुनाव में दिखाई दिया जब प्रियंका जी ने जाकर के परचार किया और परचंड बहुमत के साथ दोनों स्टेट में सरकार आई और अब चार स्टेट में इंशालला और आने जा रही है अभी राजी भाई ने मुझसे सुभाई पूचा था तो मैंने ये बात बताई थी कि मैंने कारे करता है जितने लोग हैं मेरी ताकत हैं इनके वज़ा से ही मैं पार्टी छोड़ कर गया था और मैंने मिटिंग बुला कर के अपने सब लोगों को 18,000 आदमी था सारणपूर में पूचा था कि आप लोगों ने मेरा जो पेंडूलम बना दिया अब बताओ मैं क्या करूँ अब आप कह रहा हो कि मैं कॉंग्रेस में चला जाओं लेकिन मैं चला तो जाओंगा लेकिन एक वादा आप से लेना चाहता हूँ कि अब मेरे साथ कोई आप जल्म ना करना चुक्कि अब मैं मानूगा नहीं और यह प्ते है कि अगर अब कॉंग्रेस में जाओंगा तो फिर कबर तक कॉंग्रेस के अंदर रहूँगा तो यह वादा लेकर के यह बात मैंने आपको सुभा बताई थी तो यह वादा लेकर के हम लोग आए थे चुक्कि जब मैं कॉंग्रेस छोड़के गया मैं तब भी कॉंग्रेस छोड़कर जाना नहीं चाहता था रहुल जी और प्रेंका जी का जो सने मेरे सात्रा मैं उसका सदेव रिणी रहूंगा और मैंने इस बात को बारा बताने का भी काम किया आज कॉंग्रेस के इंदर संबली थोने पर मेहरदे की गहराई से फिर धन्यवाद करना चाहता हूँ झाल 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 झाल